बहुत सारे प्रधान प्रधान वक्ताश्री, सभी वक्ताश्री बोलते रहते हैं, गणेश जी को प्रणाम करना चाहिए, गणेश जी को पहले याद करना चाहिए, गणेश के बिना कुछ भी नहीं। और सबके घर में भगवान गणेश जी निवास करते हैं ना। कोई घर ऐसा नहीं है भारत देश में जो सनातन धर्म के साथ जुड़ा हुआ, जो हिंदू परंपरा के साथ में है, उन सबके घर में भगवान गणेश जी रहते हैं। कोई भी छोटा मोटा कोई Prasang है, इसमें गणेश जी तो प्रधान रहते हैं। भगवान सत्यनारायण की कथा आप करते हैं, इसमें पूजा तो भगवान गणेश की पहले होती है ना। कथा भगवान सत्यनारायण की है, लेकिन पूजा तो भगवान गणेश की करते हैं। हमारे सौराष्ट्र में रांदल माँ को बुलाते, गुजराती में कहो तो रांदल माँ तेड़े छे। હકીકતમાં તેડવાનું ન હોય, પણ એવી ભાષા બોલે કે રાંદલમાં તેડવા, એમ તેડવા मतलब बोलावा, रांदल माँ को आमंत्रित करते, ऐसा बोलते हैं। तो इसमें भी माँ रांदल की पूजा तो बाद में होगी, पहले तो गणेश जी की पूजा होगी। और गणेश की पूजा के बाद सभी देवी देवताओं की पूजा होती है। और पूरे भुवन में वो प्रणम्य है, पूरे भुवन में उसकी वंदना होती है। अरे देवता भी उनकी पूजा करते हैं, ये गणनायक, ये भगवान गणेश जी को। और हर घर में गणेश होना चाहिए। और कोई भी काम के लिए आप निकलते हैं तो गणेश जी को प्रणाम करें, गणेश जी को दीप दर्शन कराए, गुड़ का नैवेद्य अर्पण करें और गणपति भगवान को याद करते ही मुख में गुड़ रखकर भगवान गणेश को साथ में लेकर चलो, श्री गणेशाय नमः करके चलो। और हो सके तो जिनको विद्या प्राप्त करनी है, जिनको मन की इच्छा पूर्ण करनी है, उनके लिए गणेश स्तोत्र, गणेश संकटनाशन स्तोत्र, ये जरूर उनका पाठ करना चाहिए। जो नारद पुराण में संकटनाशन गणपति स्तोत्र है, जो द्वादश गणपति स्तोत्र है, इसमें 12 गणेश हैं ना, जैसे 12 ज्योतिर्लिंग हैं वैसे ही 12 गणेश जी के नाम हैं। उनको जरूर बोलना चाहिए, उनका पाठ तो अवश्य करना चाहिए। कोई विद्यार्थी उसका पाठ करेंगे तो उसको विद्या मिलेगी, धनहीन कोई पाठ करेगा तो उसको धन मिलेगा, पुत्रहीन कोई पाठ करेंगे तो उसको पुत्र मिलेगा। और बहुत सारे शिव भक्त भी रोज गणेश स्तोत्रों का पाठ करते हैं। और गणपति भगवान के भक्त हैं, गणेश भक्त हैं, वो तो जरूर करते होंगे। लेकिन गणेश जी के कठिन मंत्र स्तोत्र आपको मुखपाठ और कंठस्थ न हो तो जरूर एक गणेश स्तोत्र का पाठ करने से सभी कामना की पूर्ति होती है।